नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो पे हम बात करेंगे UP triple S C vdo bharte 2018। अब यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे स्टूडेंट के सवाल आ रहे हैं, क्या वैकेंसी दोबारा निकलेगी, क्या जिन्होंने पहले परीक्षा नहीं दी थी क्या उन्हें दोबारा मौका मिलेगा, या दोबारा एग्जाम कब तक हो सकता है, सब कुछ इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। जैसा देखिए कोर्ट का भी आदेश कल की डेट पे आया हुआ है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम आपको बता दे रहे हैं कि 14 लाख स्टूडेंट ने फार्म इसको अप्लाई किया था, लेकिन 9 लाख लोगों ने ही पेपर दिया था क्योंकि सेंटर काफ़ी दूर दूर भेजे गए थे। लेकिन यहाँ पर अब देखिए जो परीक्षा दोबारा होगी, पहले बात तो आपको बता दे रहे हैं कि आवेदन दोबारा फिर से नहीं मांगे जाएंगे। जिन लोगों ने आवेदन किया था वही सिर्फ एग्जाम में बैठ सकते हैं। अब समस्या आ रही कि 14 लाख लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया, परीक्षा 2018 में 9 लाख लोगों ने दिया, तो क्या 9 लाख, 9 लाख लोग बैठेंगे कि 14 लाख? तो देखिए इस चीज़ को हम क्लियर कर दे रहे हैं कि जितने लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया है 14 लाख, उतने ही लोग एलिजिबल हैं और इतने ही फॉर्म मतलब निकलेंगे। वैकेंसी जो आपकी 14 लाख थी, वैकेंसी कह रहे हैं 14 लाख अभ्यर्थी जो इसमें फॉर्म डाले थे, इतने ही लोग दोबारा परीक्षा में बैठ पाएंगे vdo bharte 2018 वाली में। ठीक है, बिल्कुल निश्चित रहिए। एक बार पेपर में भी आया था और ऐसा आयोग की तरफ से भी बताया जा चुका है कि 14 लाख ही अभ्यर्थी दोबारा से एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। अब जितने लोग पेपर दे पाते हैं वो एक अलग मैटर है। ठीक है, और यहाँ पर देखिए परीक्षा जो है यहाँ पर मिस प्रिंट हो गया है, यहाँ पर मार्च में होगा। ठीक है ना, जैसा कि यूपी ट्रिपल एस सी ने कैलेंडर जारी कर दिया है, तो यहाँ पर जो आपकी परीक्षा की जो प्रबल संभावित तारीख है वो आपकी मार्च में है। तो जिनका 2018 में नहीं हुआ था उनके लिए दोबारा एक गोल्डन मौका है, आप तैयारी पर लग जाइए और यहाँ पर आपका एग्जाम जो है जल्द से जल्द आपका कंडक्ट कराया जाएगा। और यहाँ पर एक और सवाल है कि लोगों का कहना है क्या पीईटी, इससे देखिए पीईटी से इससे कोई लेना देना ही नहीं है, पीईटी तो अभी आपका आया है और 2018 में पीईटी थोड़ा चलता था। तो ये सबसे बे-, बेतुका वाला प्रश्न लोग पूछ रहे हैं कि पीईटी, पीईटी से तो कोई मतलब ही नहीं है। ठीक है ना, अब उम्मीद है समझ गए होंगे। अब एग्जाम इसका कंफर्म है कि मार्च में ही होगा, आप तैयारी पे लग जाइए। और इस चैनल पे आपको इसमें देखिए रीजनिंग, हिंदी और जीके 50-50 यानी 3 सेक्शन में पेपर 150 नंबर के आएंगे। तो यहाँ पर हम आपको वीडियो की भी तैयारी शुरू करने वाले हैं। तो अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।